Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग algebra के कुछ इस टाइप के प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे, जिसमें x plus one by x या x minus one by x का मान दिया हुआ रहता है और हमारा x square plus one by x square का मान पूछता है। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे आसान तरीका और एक बहुत ही शानदार ट्रिक बताऊंगा, तो इसे अच्छे से सीखने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो अच्छा लगेगा तो एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि x plus one by x का मान यहाँ पर तीन दिया हुआ है, तो हमारा x square plus one by x square का मान निकालना है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले बेसिक से बताते हैं, उसके बाद ट्रिक से बताएंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले जो दिया हुआ है उसको यहाँ पर लिख लेंगे। तो दिया हुआ है x plus one by x का मान दिया हुआ है तीन, ठीक है। उसके बाद देखिए, दोनों तरफ हम स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे दोनों तरफ स्क्वायर करने पर, ठीक है। हम यहाँ पर केवल कर देते हैं x plus one by x का होल स्क्वायर बराबर तीन का स्क्वायर, यानी दोनों तरफ स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए, यह जो है यह ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर यहाँ पर यह टूटेगा, ठीक है। तो आप जानते होंगे कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, तो a square plus b square plus two a b होता है, ठीक है। तो इसी पर इसको हम ब्रेक करेंगे, ठीक है। तो देखिए, ए के जगह पर हम इस ए एक्स को मान लेंगे और बी के जगह पर वन बाई एक्स को मान लेंगे। तो देखिए, इसका फार्मूला है ए स्क्वायर, यानी सबसे पहले एक्स का स्क्वायर करेंगे प्लस बी स्क्वायर, यानी वन बाई एक्स का स्क्वायर करेंगे, वन बाई एक्स का स्क्वायर करेंगे प्लस टू ए बी, यानी टू लिखेंगे, ए के जगह पर एक्स लिखेंगे और गुना बी के जगह पर क्या लिखेंगे, तो वन बाई एक्स लिखेंगे बराबर। अब तीन का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो तीन का स्क्वायर यहाँ पर नौ आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर लिख देंगे प्लस वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही आ जाएगा और बटा एक्स का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा प्लस प्लस यहाँ पर लिखेंगे और दो into x into one by x आ जाएगा, ठीक है। बराबर यहाँ पर नौ है तो नौ लिख देंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस एक्स से यह एक्स कट जाएगा क्योंकि गुना में है और यह नीचे एक्स है ऊपर एक्स है तो यह कट जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या बच गया, तो x square plus one by x square plus यहाँ पर देखिए दो और एक बचा हुआ है तो दो में एक से गुना करेंगे तो यहाँ पर दो आ जाएगा, बराबर यहाँ पर नौ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए हमको मान निकालना है x square plus one by x square का, तो इसको बराबर के इसी साइड रख लेंगे तो x square plus one by x square बराबर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर है नौ और यहाँ पर देखिए बराबर के इस साइड प्लस दो है तो बराबर के इस साइड भेजेंगे तो क्या आ जाएगा, तो माइनस दो हो जाएगा।
यानी यहाँ पर आपका x square plus one by x square का मान यहाँ पर क्या निकल कर आ जाएगा, तो नौ में से दो घटाएंगे तो यहाँ पर सात निकल कर आ जाएगा, ठीक है, और यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का ट्रिक बताते हैं। इसके लिए ट्रिक क्या है, तो ट्रिक से सॉल्व करने के लिए आपको करना क्या है, तो देखिए यहाँ पर देखना है कि क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पर x plus one by x का मान दिया हुआ है, ठीक है। तो हमको निकालना है x square plus one by x square का मान निकालना है। तो इसके लिए आपको जो दिया रहेगा ना, x plus one by x का मान दिया हुआ है, उसका स्क्वायर कर देना है। तो उसका मान तीन है तो तीन का स्क्वायर कर लेंगे और उसमें दो घटा देना है, आपको केवल दो घटा देना है, आपका आंसर निकल कर आ जाएगा। तो तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, तो नौ, यहाँ पर माइनस करेंगे दो, तो देखिए नौ में से दो घटेगा तो क्या आ जाएगा, तो सात निकल कर आ जाएगा। और पहले तरीका से भी देख सकते हैं यहाँ पर सात ही निकल कर आया है और इस ट्रिक से भी यहाँ पर सात ही निकल कर आया है। तो इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं सेकंड टाइप का क्वेश्चन। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है कि x minus one by x बराबर सात है, तो हमको x square plus one by x square का मान निकालना है। तो देखिए सबसे पहले बेसिक से बताते हैं, उसके बाद इसे सॉल्व करने का ट्रिक भी बताएंगे। तो देखिए जो दिया हुआ है उसको यहाँ पर सबसे पहले लिख लेंगे। तो x minus one by x बराबर यहाँ पर सात दिया हुआ है, तो इसको यहाँ पर लिख लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए आपको ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले दोनों तरफ स्क्वायर कर देना होता है। तो देखिए यहाँ पर दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो x minus one by x का होल स्क्वायर हो जाएगा बराबर सात का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर यह जो है यह a माइनस बी के होल स्क्वायर के फार्मूला पर ब्रेक होगा, ठीक है। तो a माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला आप जानते होंगे कि a square plus b square minus two a b होता है, ठीक है। तो इसी फार्मूला पर हमें एक्स को क्या करेंगे तो तोड़ेंगे, यानी ए के जगह पर हम क्या मानेंगे तो एक्स मानेंगे और बी के जगह पर वन बाई एक्स मानेंगे। तो देखिए सबसे पहले ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर के जगह पर क्या हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर प्लस है तो प्लस लिखेंगे और बी स्क्वायर है, बी स्क्वायर के जगह पर क्या हो जाएगा तो वन बाई एक्स का स्क्वायर हो जाएगा। तो देखिए वन बाई एक्स का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा तो वन का स्क्वायर करेंगे तो वन हो जाएगा और एक्स का स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्राप्त होगा, ठीक है। अब देखिए माइनस है तो यहाँ पर माइनस का चिन्ह लगाएंगे, टू है तो टू लिखेंगे और ए के जगह पर हम लिखेंगे गुना में एक्स और गुना बी के जगह पर क्या लिखेंगे तो वन बाई एक्स लिखेंगे बराबर सात का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा तो उनचास आ जाएगा। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि x square plus one by x square आ जाएगा, माइनस है तो यहाँ पर माइनस लिखेंगे और देखिए यह एक्स से यह एक्स कट जाएगा तो यहाँ पर क्या बच जाएगा तो दो और एक, और दो में एक से गुना करेंगे तो यहाँ पर दो आ जाएगा बराबर, यहाँ पर उनचास है तो उनचास लिखेंगे।
उसके बाद देखिए यहाँ पर हमको एक्स स्क्वायर की तो किसका मान निकालना है, तो x square plus one by x square, तो यहाँ पर वही ना है x square plus one by x square को बराबर के इसी साइड रख लेंगे। और देखिए उनचास है तो यहाँ पर उनचास लिखेंगे, और यहाँ पर देखिए बराबर के इस साइड माइनस दो है तो बराबर के इस साइड भेजेंगे तो क्या जाएगा, तो प्लस दो हो जाएगा। यानी आपका यहाँ पर क्या निकल कर आ जाएगा, तो x square plus one by x square बराबर उनचास और दो को जोड़ेंगे तो क्या जाएगा, तो इक्यावन आ जाएगा, और यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का ट्रिक बताते हैं। इसके लिए ट्रिक क्या है, तो ट्रिक उसी तरह है, पहले ही की तरह है। यहाँ पर देखिए आपका दिया हुआ है x minus one by x का मान दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर हमको x square plus one by x square का मान निकालना है। तो इसके लिए जो दिया हुआ है सबसे पहले x minus one by x का मान सात दिया हुआ है, तो इसका स्क्वायर कर लेंगे। ठीक है, और देखिए माइनस में दिया हुआ है ना, तो यहाँ पर प्लस करेंगे, माइनस में दिया हुआ है तो क्या करेंगे, तो यहाँ पर प्लस करेंगे और यहाँ पर दो लिखेंगे, दो यहाँ पर जोड़ देंगे, सात का स्क्वायर करके दो जोड़ देंगे, तो सात का स्क्वायर यहाँ पर उनचास आ जाएगा और प्लस दो जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, तो उनचास और दो इक्यावन हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से कैसे भी देख सकते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर इक्यावन ही निकल कर आया और इस बेसिक तरीके से भी इक्यावन ही निकल कर आया। ठीक है, तो दोस्तों इस तरीके से आप algebra के इस टाइप के प्रश्नों को आप बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।